प्रीति की सास रमा बहुत ही घमंडी स्वभाव की थी और वैसा ही उसने अपने बेटे विकास और बेटी कोमल को बनाया था। प्रीति के ससुर ज्ञानचंद जानते थे कि विकास अपनी मां रमा के कहने पर ही चलता है, पर उनका मन था कि वो अपने बेटे विकास के लिए एक घरेलू और सुशील लड़की लाएं। इसीलिए उन्होंने अपने बचपन के मित्र जानकीनाथ की बेटी प्रीति को विकास के लिए चुना था। एक दिन सुबह सुबह, पापा जी, ये आपकी गर्मा गर्म अदरक वाली चाय।
खुश रहो बहू, जीती रहो।
पापा जी, मम्मी जी तो अभी उठी नहीं है, तो मुझे पता नहीं है कि आप लोग नाश्ते में क्या खाएंगे। आप ही बता दीजिए आज मैं नाश्ते में क्या बनाऊं।
बहू, मुझे तू अपने हाथों से जो भी बनाकर खिलाएगी मुझे अच्छा ही लगेगा।
प्रीति नाश्ते में आलू के पराठे बनाती है, पर मधु ये क्या बनाया है, आलू के पराठे? तुझे पता है हम लोग नाश्ते में ये इतने घी वाले पराठे नहीं खाते। मुझे जूस और ब्रेड खाने की आदत है। आज तेरा दिमाग कहाँ चला गया? मम्मी जी, ये नाश्ता मैंने बनाया है, मैं अभी आपके लिए जूस ले आती हूँ। तुम्हें शादी करके तुम्हारे ससुर जी लाए हैं। मुझे ना तुम कल पसंद थी और ना आज पसंद हो। तुम क्या जानो अमीर खानदान का रहन सहन। छोटे घर की लड़कियों से शादी करने में यही प्रॉब्लम आती है। इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है। तुमने बचपन से जो देखा है वही तो करोगी।
मॉम, ये सब क्या है? मेरे कॉर्नफ्लेक्स कहाँ हैं? मैं ऑफिस के लिए लेट हो रहा हूं।
मधु, कॉर्नफ्लेक्स क्यों नहीं आए अभी तक? तुम्हें पता है विकास को नाश्ते में कॉर्नफ्लेक्स खाने की आदत है? मालकिन, मैंने प्रीति भाभी को बोला था कि भैया को कॉर्नफ्लेक्स खाने की आदत है, पर उन्होंने बोला कि आज मैं सबको अपने हाथ के आलू के पराठे बनाकर खिलाऊंगी। ये तो एक छोटे घर से आई है, पर तू तो कितने सालों से हमारे घर काम कर रही है। तुझे तो अकल है कि किसको क्या खाना है। आज का सारा नाश्ता खराब करके रख दिया। दोबारा ऐसी गलती हुई तो काम से निकालने में मुझे देर नहीं लगेगी।
अरे भाई, जल्दी से नाश्ता दो। आज क्या बनाया है बहू ने नाश्ते में? अरे वाह, आलू के पराठे। प्रीति बहू, मुझे तो जोरों की भूख लगी है। मैं तो ये पराठे जरूर खाऊंगा।
मॉम, मैं कॉलेज में ही कुछ खा लूंगी, मुझे लेट हो रहा है। Bye mom. प्रीति, आज मेरी कुछ सहेलियां किटी पार्टी के लिए घर आ रही हैं। वो तुमसे पहली बार मिलेंगी तो जरा तहजीब से पेश आना। मेरी बहुत इज्जत है उन सबके बीच में, कोई गलती ना होने पाए।
अच्छा मॉम, मैं ऑफिस निकलता हूँ।
सूरज, ड्राइवर को बोलो गाड़ी निकाले, मुझे ब्यूटी पार्लर जाना है, मेरा बारह बजे का अपॉइंटमेंट है।
प्रीति, तुम ये सब देखकर हैरान मत हो। तुम्हारी सास रमा का स्वभाव शुरू से ही ऐसा है। मैं रमा की तरफ से तुमसे माफी मांगता हूं बहू।
नहीं पापा जी, मैंने मम्मी जी की बातों का बिल्कुल बुरा नहीं माना। गलती शायद मेरी है। मुझे एक बार सबसे पूछ लेना चाहिए था कि किसको नाश्ते में क्या पसंद है। मैं आगे से इस बात का ध्यान रखूंगी।
शाम को रमा की सहेलियाँ किटी पार्टी के लिए आती हैं। रमा, अपनी बहू से नहीं मिलवाओगी। बस वो तैयार हो रही है, आती ही होगी। तब तक आप सब ड्रिंक्स और स्नैक्स लीजिए। इतनी देर में प्रीति आ जाती है और सबके पैर छूने लगती है। ओह, अरे ये सब नहीं, हम लोग तो आज के जमाने की सासें हैं। ये पैर वैर छूना सब पुराने ओल्ड फ़ैशन लोगों का काम है। हम सासें तो विस्की के ग्लास शेयर करके इंट्रोडक्शन शुरू करती हैं। डियर शीतल, प्रीति के लिए मेरी तरफ़ से विस्की का एक ग्लास बनाओ। बिल्कुल बनाती हूँ मिसेस चोपड़ा। क्यों प्रीति, हमारे साथ भी एक घूंट पी लिया जाए। ये लो प्रीति, आज तुम मेरे हाथ से पियो। अ, जी मैं शराब नहीं पीती आंटी जी। क्या कहा? आंटी जी तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे आंटी बोलने की? मैं तुम्हें आंटी दिखाई पड़ती हूँ। रमा ये क्या? हमारी बेइज्जती करवाने के लिए हमें घर में पार्टी दी थी। तुम्हारी गवार बहू शराब नहीं पीती हमारी रिच सोसाइटी में क्या बैठेगी फिर? और ऊपर से मुझे आंटी बोलकर मेरा सारा मूड ही किरकिरा कर दिया। फ्रेंड्स मैं अपने घर जा रही हूँ। हम्म, सारा नशा ही उतर गया। घर जाकर एक पैक पीऊँगी तब तसल्ली होगी। जब मिसेस चोपड़ा ही चली गई फिर हम लोग यहाँ क्या कर रहे हैं? चलो फ्रेंड्स। अरे मिसेस चोपड़ा शीतल मीनू तुम सब लोग ऐसे सुनो तो। पड़ गई कलेजे को ठंडक मेरी बदनामी करवाकर। क्या हुआ मॉम? ये सब लोग इतने गुस्से में क्यों गई हैं? रमा कोमल को सारी बात बताती है। शाम को जब विकास ऑफ़िस से वापस आता है रमा उसके सामने घड़ियाली आँसू बहाती है। विकास, तेरे पापा की जिद की वजह से आज मेरा अपनी सहेलियों के बीच में कितना अपमान हुआ है ये तू नहीं जानता। मेरा सोसाइटी में इतना नाम था, सब इसने मिट्टी में मिला दिया।
मुझे समझ नहीं आता, पापा को पूरी दुनिया में मेरे लिए ये प्रीति ही मिली थी। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूँ।
विकास अपने कमरे में जाता है।
आज तुम्हारी वजह से मॉम को कितनी बेइज्जती सहनी पड़ी, इसका अंदाज़ा भी है।
पर विकास वो सब मुझे शराब पीने के लिए बोल रही थी, मैंने बस वही मना किया।
अरे दो सिप ले लेती, मेरी मॉम की इज़्ज़त तो नहीं खराब होती ना।
प्रीति की आँखों में आँसू थे, उसकी गलती ना होते हुए भी उसे सुनना पड़ा। तभी उसके पापा जानकीनाथ आ जाते हैं।
बहू आपके पिताजी आए हैं, हाल में बिठाया है।
बाबूजी आए हैं? बाबूजी आप अचानक यहाँ?
बस अपनी बेटिया से मिलने का मन हुआ और हाँ नए आम और गन्ने भी आए हुए थे। तुझे आम और गन्ना पसंद है ना तो ये ले आया। ज्ञानचंद कहाँ है? कहीं गया है क्या? वरना अब तक मेरे गले लग जाता। <laughs>
हाँ बाबूजी, पापा जी किसी ज़रूरी काम से शहर से बाहर गए हुए हैं।
नमस्ते भाभी जी, ये आपके लिए ताजे अमरूद लाया था। आपको पसंद है, मुझे पता है।
भाई साहब, वो तो बड़ी पुरानी बात हो गई, अब मैंने अमरूद खाने बंद कर दिए हैं। सॉरी, मेरा एक ज़रूरी अपॉइंटमेंट है, मैं चलती हूँ। प्रीति, मधु को कहकर अपने बाबूजी के लिए चाय नाश्ता जो भी है बनवा लेना। रमा बाहर चली जाती है। जानकीनाथ प्रीति से पूछता है,
प्रीति बिटिया तू शादी के बाद खुश तो है ना?
जी बाबूजी, मैं यहाँ पर बहुत खुश हूँ, आप मेरी चिंता बिल्कुल मत करो। जानकीनाथ चला जाता है। एक दिन ज्ञानचंद रमा से कहता है,
रमा, किशोर भाई साहब का फ़ोन आया है। निकुंज की शादी है, साधना बहन ने लड़की की फ़ोटो भेजी है।
लड़की तो बहुत खूबसूरत दिखाई पड़ती है और साधना बहन को मैं जानती हूँ, कम से कम दस से बारह करोड़ का रिश्ता मांगा होगा। तुम्हारी तरह नहीं है, दोस्ती यारी में बात करके कंगला रिश्ता ढूंढ लिया।
रमा, इतना घमंड मत करो, व्यक्ति का घमंड टूटते देर नहीं लगती।
ज्ञानचंद वहाँ से चला जाता है, तभी रमा सोचती है, मुझे भी किसी तरह प्रीति को इस शादी में जाने से रोकना ही होगा, वरना साधना बहन मेरे सामने अकड़ में खड़ी होंगी कि देखो जी, मैंने कितना अमीर और बड़ा घराना ढूंढा है अपने निकुंज के लिए। नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दे सकती, मुझे कुछ करना ही होगा। हाँ अभी कुछ ही देर में प्रीति सीढ़ियों से नीचे उतरने वाली है। ये तेल सीढ़ियों पर डाल देती हूँ, पैर की हड्डी पसली टूटेगी तो अपने आप ही शादी में नहीं जा पाएगी। लगता है आ गई, मैं जल्दी से छुप जाती हूँ। मॉम, बचाओ! कोमल सीढ़ियों से गिर गई। इसका मतलब प्रीति सीढ़ियों के पास नहीं थी, ये कोमल थी। कोमल, मेरी बच्ची आँखें खोल। कोमल, ये कैसे हो गया माँ जी? प्रीति विकास और ज्ञानचंद को फ़ोन मिलाती है। विकास डॉक्टर को लेकर आता है। कोमल के हाथ की हड्डी टूट जाती है।
इनके हाथ में फ्रैक्चर आया है क्योंकि ये अपने हाथ के बल गिरी थी, इसलिए सारा दबाव इनके सीधे हाथ पर आया है और पैर में भी मोच आई है, इसके लिए इन्हें कंप्लीट बेड रेस्ट की ज़रूरत है।
पता नहीं मॉम, मैं सीढ़ियाँ उतर रही थी कि अचानक पैर फिसल गया।
कोई बात नहीं बेटा, तुम आराम करो और सारी चिंता छोड़ दो।
कोमल, ये सूप पी लो, आओ मैं तुम्हें पिलाती हूँ, आराम से। गुड गर्ल, चलो अब दवाई लेकर सो जाओ।
रमा, साधना बहन का फ़ोन आया था, हम लोग शादी के लिए निकले या नहीं? मैंने उन्हें कोमल के बारे में बता दिया है, आ, कैसे करें फिर?
कोमल को अकेला छोड़कर मैं भला शादी में कैसे जा सकती हूँ जी? तभी प्रीति वहाँ आ जाती है और वो ज्ञानचंद और रमा से कहती है, मम्मी जी, साधना बुआ और किशोरी फूफा जी आप लोगों की प्रतीक्षा में होंगे और उनका भी आप लोगों के सिवा कोई नहीं है और कोमल के पास तो मैं हूँ, मैं उसका पूरा ध्यान रखूँगी, आप चिंता मत करो। प्रीति, मुझे माफ़ कर दो, मैंने हमेशा घमंड किया। आज जो भी हुआ है उसका कारण मैं हूँ। मैंने ही सीढ़ियों पर तेल गिराया था ताकि तुम शादी में ना जा सको और जिसकी सजा कोमल को मिल गई। पर फिर भी आज मुसीबत के वक्त तुम मेरे साथ खड़ी हो। मैं हमेशा एक घमंडी सास बनकर रही, पर तुमने हमेशा एक अच्छी बहू होने का फ़र्ज़ निभाया। मम्मी जी, आपकी तबीयत खराब हो जाएगी और आपको रोता देख कोमल को भी दुख होगा। प्लीज़ रोइए मत। मैंने आपकी किसी बात का बुरा नहीं माना।
अब I am sorry प्रीति, मैंने भी तुम्हारे साथ हमेशा बुरा व्यवहार किया है।
और फिर रमा और ज्ञानचंद विकास के साथ निकुंज की शादी में जाते हैं और उनके पीछे प्रीति एक बहू और भाभी का फ़र्ज़ निभाकर कोमल का बहुत ख्याल रखती है। उस दिन के बाद से रमा के व्यवहार में बदलाव आ जाता है और प्रीति के जीवन में खुशहाली आ जाती है।